तो गाइस अगर आप भी ऐसे ही फास्ट sit up gloo wall लगाना चाहते हो तो गाइस क्या करना पड़ेगा कि वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखना पड़ेगा। गाइस ये वीडियो का पार्ट टू है, अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो गाइस डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप जाके देख सकते हो। गाइस जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि गाइस हमारा जो है वन के सब्सक्राइबर के बाद गिव अवे स्टार्ट हो जाएगा। तो गाइस हमारा फर्स्ट गिव अवे में हम दस आलोक गिव अवे रखेंगे। तो गाइस यार प्लीज़ जल्दी से जाओ और चैनल को सब्सक्राइब करके आओ। तो गाइस चलिए वीडियो को और बढ़ते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं हमारे एक छोटे से इंट्रो के बाद। गाइस टू या थ्री फिंगर से sit up gloo wall मारने के लिए आपको पहले एक सेटिंग करना पड़ेगा। आपके फ़ोन में ही ये सेटिंग है, ठीक है ना गाइस। और ये जो सेटिंग है इससे क्या होगा कि आपका जो sit up gloo wall है वो बहुत ही फास्ट लगेगा। तो गाइस चलिए पहले बात कर लेते हैं उस सेटिंग के बारे में। तो गाइस आपके फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे जो सर्च बार दिख रहा है आपको, इस सर्च बार में आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है कि क्लिक आफ्टर पॉइंटर स्टॉप्स। तो गाइस ये आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद देखना कि आपके सामने ही ये आ जाएगा। तो आने के बाद इस पर क्लिक कर देना है। तो गाइस देखो ये मेरा यहाँ पे था और ये ऑफ था, ठीक है ना। तो आपका भी ऐसे ऑफ ही रहेगा। तो आपको क्या करना है कि इसको ऑन कर देना है। और ऑन करने के बाद ये जो मिडिल में है ना, इस बार को हटा के आपको पूरे फास्ट कर देना है, मतलब पूरे दाएं तरफ कर देना है। इससे क्या होगा कि आप जब भी आपके जो भी बटन होगा उसमें आप क्लिक करोगे, वो पॉइंटर स्पीड जो है ना वो आपको बहुत ही फास्ट बढ़ा देगा। म-, मतलब मानो कि आप पहले जंप किए, उसके बाद फायर किए, तो गाइस आप जब जंप करके फायर करोगे तब वो जो स्पीड होगा वो बहुत ही फास्ट हो जाएगा। तो गाइस इसका यही फ़ायदा है, ठीक है ना गाइस। जब भी आप गेम खेलो तो इसको ऑन करके ही खेलना। तो गाइस अब बात करते हैं हमारे कस्टम हुड के बारे में। टू या फिर थ्री फिंगर्स से sit up gloo wall लगाने के लिए कैसा कस्टम हुड चाहिए। तो गाइस मैं आपको जो कस्टम हुड दिखाऊंगा, अगर गाइस आप बिल्कुल सेम ऐसे ही कस्टम हुड रख के आप खेलते हो और इसके ऊपर प्रैक्टिस करते हो तो गाइस हंड्रेड परसेंट आप बहुत ही फास्ट sit up gloo wall लगा सकते हो। हाँ गाइस बिल्कुल।
गाइस आप यहाँ पे जो मेरा कस्टम हुड देख सकते हो गाइस, आपको भी बिल्कुल ऐसा ही रखना है सेम टू सेम। मैंने यहाँ पे लेफ़्ट फायर बटन को ऊपर की ओर यहाँ पे रखा है, जिससे कि मैं थ्री फिंगर से इजीली sit up gloo wall लगा सकता हूँ। गाइस देख सकते हो। और आपको गाइस एक बात ध्यान रखना है कि ये जो ग्लूअल का बटन है ये आपको हमेशा लेफ़्ट की ओर ही रखना है, राइट की ओर अगर आप रखते हो तो गाइस आप फास्ट sit up gloo wall नहीं लगा सकते हो। हाँ गाइस ये मेरा गारंटी है। तो गाइस इसलिए आपको sit up gloo wall को बिल्कुल दाएं तरफ आपको रखना है। और गाइस आप यहाँ पे जो देख सकते हो कि मेरा जो स्प्रिंटिंग बटन है, ग्लूअल बटन है और जो जॉयस्टिक बटन है वो बिल्कुल गाइस तीनों एक ही पोजीशन में, मतलब तीनों बहुत ही पास है कि जिससे कि मैं sit up gloo wall लगा के बहुत तेज स्प्रिंटिंग भी कर सकता हूँ। तो गाइस आपको भी बिल्कुल same to same custom HUD रखना है और इसी के ऊपर आपको प्रैक्टिस करना है। तो गाइस ये सारे सेटिंग करने के बाद हमें क्या करना है कि हमें इसके बाद सिर्फ कुछ स्टेप्स फॉलो करना है, जिससे कि आपका sit up gloo wall बहुत ही फास्ट लगेगा, चाहे आप टू फिंगर से sit up gloo wall लगाओ या फिर थ्री फिंगर से, ठीक है ना गाइस। तो गाइस चलिए बात कर लेते हैं वो स्टेप्स क्या क्या है। तो गाइस आप इस वाले वीडियो क्लिप में देख सकते हो। तो गाइस इस वाले वीडियो क्लिप में मैंने टू फिंगर्स का यूज़ किया है, क्योंकि जिन जिन बंदों को थ्री फिंगर्स से खेलना नहीं आता तो गाइस उनके लिए मैंने टू फिंगर्स से बनाया है। तो गाइस इस वाले वीडियो क्लिप में आप देख सकते हो कि मैं कितना फास्ट sit up gloo wall लगा रहा हूँ। तो गाइस आप भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं, सिर्फ आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करना है। तो गाइस पहले क्या करना है कि आपको जंप करना है। अब जो मारते हो किसी एनिमी को जंप करके तो वो ऐसे ही आपको जंप करना है और उसके बाद जो फायर बटन है उसको ऊपर की ओर ड्रैग करना है और उसी ड्रैग को बिना छोड़े नीचे की ओर लाना है। तो गाइस जब भी आप बिना छोड़े नीचे की ओर लाओगे ड्रैग को तो गाइस उसी वक्त आपको क्या करना है कि जो बैठने वाला बटन है उसको दबा देना है। उसको दबाने के बाद आपका जो ग्लोअल बटन है उसको दबाना है और उसके बाद जो राइट फायर बटन है तो उसको दबाना है। तो गाइस आपका जो sit up gloo wall है वो लग जाएगा। तो गाइस आप बात कर लेते हैं कि थ्री फिंगर की। तो गाइस ये जो वीडियो क्लिप आप देख सकते हो, तो गाइस यहाँ पे जो मैंने sit up gloo wall लगाया है वो गाइस थ्री फिंगर से लगाया है। तो गाइस यहाँ पे आपको क्या करना है कि थ्री फिंगर से sit up gloo wall लगाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि सबसे पहले आपको जंप करना है। जंप करने के बाद फायर बटन को ऊपर की ओर ड्रैग करते हुए बिना छोड़े नीचे लाना है और उसके बाद आपको बैठने की बटन दबानी है, उसके बाद ग्लोअल की बटन दबानी है और उसके बाद जो है लेफ़्ट फायर बटन को आपको दबानी है। तो गाइस इससे आपका sit up gloo wall लग जाएगा बहुत ही फास्ट। गाइस अगर आप थ्री फिंगर से sit up gloo wall लगाना प्रैक्टिस करते हो तो गाइस हंड्रेड परसेंट आप बहुत बहुत सही प्लेयर बन जाओगे। आपने बहुत सारे प्रो प्लेयर को देखा होगा कि जैसे raistar हो गया, विंसेंजो हो गया, तो गाइस ये जो sit up gloo wall लगाते हैं तो गाइस ये भी ये ट्रिक का यूज़ करके लगाते हैं थ्री फिंगर की। तो गाइस मैं सिर्फ यही बोलूँगा कि गाइस आप थ्री फिंगर में प्रैक्टिस करो। अगर आप एक बार हाथ सेट कर लेते हो तो गाइस हंड्रेड परसेंट आप बहुत ही बहुत ही सही खेलने लग जाओगे, ठीक है ना गाइस। तो आई होप गाइस video आपको अच्छी लगी है। तो गाइस अगर वीडियो अच्छी लगे तो गाइस video को एक लाइक कर देना, और गाइस चैनल पे नए आए हो तो चैनल को Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर देना। तो गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।